नमस्कार दोस्तों, Technology Keeda चैनल के अंदर आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ब्लेजर कंपोनेंट्स जो हैं वो क्या होते हैं और कैसे उसको इस्तेमाल में लेते हैं और Blazor Components के क्या फ़ायदे होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं कि Blazor Components जो हैं वो कौन से होते हैं हमारे सॉल्यूशन एक्सप्लोरर के अंदर। तो सबसे पहले देखिए, ये हमारा सॉल्यूशन एक्सप्लोरर है। हमारे पेज जो है, पेजेस जो हैं उसके अंदर जो एक्सटेंशन है उसका जो है वो है डॉट रेजर, और जिनका डॉट रेजर एक्सटेंशन होता है वो एक कंपोनेंट होता है, ठीक है। तो रेजर एक्सटेंशन वाले जितने भी हैं वो सारे के सारे क्या हैं, कंपोनेंट्स हैं। और हम लोग कह सकते हैं कि ब्लेजर जो है वो बना ही कंपोनेंट से है, ऐसा भी आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। अब कंपोनेंट के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं? कंपोनेंट के अंदर दो चीज़ें होती हैं। पहला होती है कि कंपोनेंट के अंदर होता है हमारा एच टी एम एल पेज। ये हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो एच टी एम एल page है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है हमारा सी शार्प फाइल है। तो दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो हमारा कंपोनेंट है, यानी कि एक ही पेज के अंदर आप लोगों का, आप लोग कह सकते हैं कि एक Razor Component है। ये देखिए कम, डॉट रेजर लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये एक Razor Component भी आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो पहली बात आप लोगों को समझ में आ गई कि जो कंपोनेंट है वो डॉट रेजर एक्सटेंशन होगा उनका। और दूसरी बात यह है कि पहली बात है डॉट Razor Component होंगे, यानी कि डॉट रेजर एक्सटेंशन होगा उनका फाइल का। दूसरी बात यह है कि Razor Component जो है वो एच टी एम एल page और उनका सी शार्प का कॉम्बिनेशन होगा, ये आप लोग कह सकते हैं। या हम लोग इन दोनों को स्प्लिट भी कर सकते हैं अलग फाइल के अंदर, ऐसी कोई बात नहीं है कि हम लोग एक ही फाइल में लें, दोनों फाइल में भी ले सकते हैं। दो बातें हो गई। तीसरी बात यह है कि आप लोग देखेंगे कि पहला अक्षर जो है किसी भी सभी Razor Components का वो कैपिटल है। तो तीसरी बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है, जितने भी कंपोनेंट्स आप लोग ऐड करते हैं अपने पेजेस फोल्डर के अंदर, वो सारे के सारे जो हैं फर्स्ट लेटर उनका क्या होगा, कैपिटल होगा। तीसरी बात हो गई। चौथी बात यह है कि जो भी कंपोनेंट हैं वो एक दूसरे के अंदर जो है आ, आ, हम लोग कह सकते हैं रीयूज़ कर सकते हैं हम लोग। जैसे कि इंडेक्स रेजर जो है वो एक कंपोनेंट है और इसके अंदर हम लोग जो है काउंटर को यूज़ में ले रहे हैं, तो हम लोग ये लगाएंगे काउंटर कंपोनेंट और ये हम लोगों ने बंद कर दिया। इस प्रकार हम लोग कितने भी जो हैं वो रीयूज कर सकते हैं कंपोनेंट्स को एक दूसरे के अंदर, यानी कि नेस्टेड हम लोग बना सकते हैं कंपोनेंट्स को। अब हम लोग इसको रन करके आप लोगों को दिखाते हैं कि जो कंपोनेंट हम लोग हम लोगों ने यूज़ किया है वो नेस्टेड है, यानी कि एक कंपोनेंट के अंदर हम लोगों ने दूसरा कंपोनेंट जो है वो इस्तेमाल में लिया है।
तो आप लोग देखेंगे कि लोड हो रहा है और ये देखिए हेलो वर्ल्ड और ये काउंटर कंपोनेंट जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक है और दूसरा काउंटर कंपोनेंट यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि दो कंपोनेंट्स काउंटर कंपोनेंट जो है वो इंडेक्स जो काउंट इंडेक्स कंपोनेंट जो पेज है उसके अंदर हम लोगों ने इस्तेमाल में लिया है। तो ये एक Razor Component है। अब हम लोग चलते हैं पुरानी वाली फाइल के अंदर, यानी कि काउंटर कंपोनेंट्स वाले में, यानी कि जिसमें हमारा कोड है और हमारा H T M L markup page है। ठीक है, तो ये देखिए हमारा जो H T M L markup है वो टोटली डिपेंड करता है हमारे कोड फाइल के ऊपर। और ये जो पेज डायरेक्टिव यहाँ पर हमारा लगा हुआ है, इसका मतलब है कि हम लोग अपनी फाइल को जब यूआरएल के अंदर एक्सेस करेंगे तो वहाँ पर हम लोग क्या लगाएंगे, काउंटर, या हम लोग कहेंगे फैच डाटा इंडेक्स, ऐसे हम लोग उसको एक्सेस करेंगे। तो ये उसका एक्सेस यूआरएल है जो हम लोग इसमें इस्तेमाल में लेंगे। जैसे कि मैं अभी आप लोगों को बता देता हूँ फिर से रन करके। तो यहाँ पर जो भी होगा वो स्लैश करके हम लोग इस्तेमाल में लेंगे। देखिए इंडेक्स डिफ़ॉल्ट है, तो अगर हम लोगों को काउंटर यूज़ करना है तो C O U N T E R counter, तो यहाँ पर जो कंपोनेंट होगा वो कॉल हो जाएगा counter current count zero click me. अब ये देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ। जब मैंने इसको क्लिक किया तो पूरा पेज जो है वो रन नहीं हुआ है, पार्शियल पेज जो है वो रन हुआ है और ये देखिए रिफ्रेश भी नहीं हुआ है हर एक क्लिक के ऊपर। तो कैसे ये अपने आप को कॉल करता है उसी पेज के अंदर। ये बटन है और ये इसका कोड ब्लॉक है, इसके अंदर इवेंट हैंडलिंग की गई है, तो इसमें ऑन क्लिक है, इंक्रीमेंट काउंट, तो ये अपने आप के कोड ब्लॉक कोड ब्लॉक को यहाँ पर कॉल कर लेता है, इंक्रीमेंट काउंट, और करंट काउंट की वैल्यू को बढ़ा देता है जो कि प्राइवेट है और जीरो से इनिशियलाइज है। तो इसमें ये इंक्रीमेंट जो है जैसे जैसे क्लिक करता हूँ तो ये इंक्रीमेंट जो है वो करना शुरू कर देता है। तो ये इस पे वैल्यू पे डिपेंड करता है। आप लोग दूसरा वेरिएबल भी यहाँ पर इनिशियलाइज कर सकते हैं, उसकी वैल्यू जो है जैसे कि private and string name equals to, मैं अपना नाम डाल देता हूँ तरुण, और आप लोग यहाँ पर उसकी वैल्यू जो है वो यूज़ कर सकते हैं, uh, जैसे P block at the rate का आप लोगों को इस्तेमाल में लेना होगा, और मैंने यहाँ पर इस्तेमाल में ले लिया नेम। तो ये जो वैल्यू है वो यहाँ पर जो है वो प्रिंट हो जाएगी। ये देखिए फिर से मैं इस्तेमाल में लेता हूँ। तो इस प्रकार आप लोगों को इसमें इस्तेमाल में लेना है कि कोई भी वेरिएबल वैल्यू आप लोगों ने बनाई और उसको आप लोगों ने एट the rate symbol का यूज़ करके आप लोगों ने उसको इस्तेमाल में ले लिया। तो ये काउंटर के अंदर था तो मैं काउंटर को कॉल कर लेता हूँ। ये देखिए तरुण यहाँ पर आ गया है। तो इस प्रकार आप लोग जो हैं Razor Components भी आप लोगों को बनाने हैं। जैसे कि नेक्स्ट अगर रेजर पेज आप लोगों को ऐड करना है तो जस्ट क्लिक कीजिए ऐड, ऐड न्यू आइटम, और मैं आप लोगों को बताऊंगा ये Razor Component है और इसकी जो एक्सटेंशन है वो डॉट रेजर होगा। पहला अक्षर हमेशा आप लोगों को कैपिटल करना है। तो नेक्स्ट में जो भी हम लोग आप लोगों को सिखाएंगे कि कैसे आप लोगों को एक नया कंपोनेंट ऐड करना चाहिए और कैसे आप लोगों को डिफ़ॉल्ट बनाना चाहिए, ये चीज़ें भी मैं आप लोगों को सिखाऊंगा। तो I think आज के लिए इतना ही इनफ होगा कि कंपोनेंट्स को याद रखना है आप लोगों को कि पहला अक्षर आप लोगों को बड़ा ही करना है, छोटा अगर करोगे तो आप लोगों को एरर आ सकता है, ठीक है। तो अभी मैं ऐड करके बताता हूँ आप लोगों को, जैसे कि न्यू आइटम Razor Component, और हम लोग यहाँ पर ये डाल लेते हैं फर्स्ट, ठीक है। तो हम लोगों ने इसका जो फर्स्ट लेटर है, देखिए यहाँ पर लिखा है फर्स्ट डॉट रेजर। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ at the rate symbol page slash और यहाँ पर फर्स्ट, इसी का कॉपी कर लेते हैं, डबल कोटेशन, काउंटर वाले का डबल कोटेशन। चलिए हम लोग इस पर डबल कोटेशन लगा देते हैं, फर्स्ट, उप्स, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है आ, क्या एरर जो है वो शो करता है, हम लोग इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर आ गया है एरर, क्योंकि हमने आप लोगों को क्या कहा था, first start with a lower case letter, okay, character component names can not start with a lower case letter. आप लोगों को समझ में आ गया होगा I think कि हम लोगों ने गलती क्या कर दी है। हम लोगों ने इसका फर्स्ट लेटर जो है वो क्या लिया है, स्मॉल, तो हम लोगों को क्या लेना है, कैपिटल। ये देखिए रन हो चुका है। तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि रेजर, नया Razor Component जो है हम लोगों को कैसे ऐड करना है और कैसे काम करना है, ठीक है। तो चलिए फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।